हेलो फ्रेंड्स रादे रादे कैसे आप लोग वेलकम है आप लोग के बहन के किचेन में इतनी सारी रेस्पी बना चुकियो और अभी तक मैंने पास्ता नहीं बनाया अपनी यूटूब फैमली के लिए पहले मेरे वीडियो को लाइक करते हैं चले आप लोग भी मेरे साथ बनाये पास्ता यह मैंने आल सीजन पास्ता लिया है करना ही है कि पास्तो को अच्छी तरह से बॉयल कर लीजी और हमारा पास्ता अच्छी से बॉयल हो चुका है I think pasta boil करना सब को आता है, ये किसी को बताने के जुरत नहीं है एक पैन में डादी थोड़ा सा oil, बारी कटा हुआ garlic, cumin and green chili and बारी कटा हुआ onion कोई भी डिस बनाने से पहले उसकी chopping सबसे पहले कर लेनी चाहिए मैं एकसर पहले ही सारी chopping कर लेती हूँ, ताकि मुझे बनाते समय कोई भी परिशानी ना हो और हमें सारी चीज़ों को light brown करना है, जादर dark brown नहीं करना है अब add करेंगे बारी कटा हुआ tomato अगर आप लोग को tomato बहुत ही अच्छी तरह से cook करना है तो उसमें थोड़ा सा नमा कूपर से डाल दिज़े इससे tomato बहुत जल्दी cook होगा और बहुत ही अच्छी तरह से cook हो जाएगा अब हम add करेंगे इसमें थोड़ा सा tomato sauce और सेजवान चटनी फिर अच्छी तरह से mix करेंगे सारी चीजे color देख सकते हैं आप लोग कितना अच्छा color आ रहा है अब मैं इसमें डाल रहे हूँ थोड़ा सा water और water डाल के ना सारी चीजें अच्छे से cook करना है बिल्कुल जिस तरह से मैं कर रहे हैं बिल्कुल आप लोग देख सकते हैं धीरे धीरे अभी अच्छी तरह से cook हो चुका है देख सकते हैं आप लोग अट करेंगे boil pasta मैंने इतना धेर सारा इसलिए बनाया मेरे ग़र में बहुत सारे लोग है मैंना इसमें थोड़ा सा pasta मसला डाल रही है आप लोग डाल सकते हैं इससे टेस्ट और अच्छा होगा है इसकिप बे कर सकते हैं फटा फट अच्छे से pasta को mix करिए बस बहुत जल्दी है हमारा pasta ready होने वाला इससे बहुत यह अच्छी तरह सारे चीज़ें mix करनी है यह pasta साम को evening snack में बना सकते हैं और कभी-कभी आप लोग अपने बच्छे को lunch box में भी दे सकते हैं I know very well बच्छों को lunch box में यह सब जादा चीज़ें नहीं देना चाहिए कभी-कभी देना चाहिए बढ़ हाँ कभी-कभी तो देना बनता है न और हमारा pasta अच्छी तरह से mix हो चुका है और खाने के लिए ready है मैंने ना ओपर से थोड़ा design बनाने के खोशे की ताकि more beautiful दिख सके और हाँ guys आप लोगो थोड़ी सी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like, subscribe, share जरूब करें thanks for watching, subscribe for more, bye bye